हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा है कि आप बहुत अच्छे होंगे। आज 6 नवंबर और 6 नवंबर साल 2024 के haryana current affair इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। आइए आज के इस बहुत ज़्यादा ज़रूरी से सेशन की करते हैं शुरुआत। हम लोग कल आपसे सवाल पूछा था, उसका ठीक जवाब क्या होगा कि इनमें से प्रमुख हरियाणा का इको पार्क कौन सा है? तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का ठीक जो आंसर था ना वो था सुल्तानपुर पक्षी विहार। ए वाला ऑप्शन है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का, वो बिल्कुल ठीक था। ये हरियाणा के गुरुग्राम के अंदर है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, आप याद कर सकते हैं इसे। अगर आप सीईटी की तैयारी कर रहे हैं तो अभी भी मौका है, लगन लगा के जुट जाओ पढ़ने के लिए। प्रतिज्ञा बैच आप ले सकते हैं, बैच स्टार्ट हो चुका है। कंप्यूटर एक गेम चेंजर सब्जेक्ट है आपके लिए, भले ही उसके मार्क्स पाँच से सात रहते हैं लेकिन वो नंबर भी आपके लिए गेम चेंजर है। इसकी लाइव क्लासेस आपको दी जा रही है और कल एक क्लास गई है, अभी भी ज़्यादा क्लासेस नहीं बीती है। बारीकी से आप कंप्लीट सिलेबस है ना कर पाएंगे इस पर्टिकुलर बैच में। haryana gk है, चाहे पॉलिटी है, चाहे आप इकोनॉमिक्स है और चाहे आप ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, अच्छे से नेशनल करंट अफेयर है, haryana current affair है, ये सब डेटा आप लोग बहुत अच्छे से इस पर्टिकुलर बैच में पढ़ पाएंगे। मतलब आप जो पैसा इस बैच में लगाएंगे, ये मेरा वादा है आपको पाई पाई वसूल होगा। बाकी हर जगह से एकदम डिफरेंट, एकदम फ्रेश कंटेंट आपको इस पर्टिकुलर बैच में मिलने वाला है। और आज का पहला करंट अफेयर क्या रहेगा कि केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय की तरफ से जारी निर्देश के अनुसार किस शब्द या लोगो का उपयोग कोई भी स्थानीय या सरकारी संगठन व निकाय अपना पंजीकरण करवाने के लिए नहीं कर सकता है। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा क्या आपका? इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा press press council. Option number C ठीक रहेगा। प्रेस काउंसिल जो है ना, इस वर्ड का अब कोई भी, मतलब पूरे भारत में, ऐसा नहीं कि हरियाणा में ही है, पूरे भारत के लिए केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय की तरफ से ये निर्देश जारी किए गए हैं। प्रेस काउंसिल या उसको हिंदी में कह सकते हैं भारतीय प्रेस परिषद, इसका लोगो या शब्द का उपयोग कोई भी स्थानीय सरकारी संगठन व निकाय अपना रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए यूज नहीं करेगा। मंत्रालय ने जितने भी राज्य हैं भारत के, उनके मुख्य सचिव, केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासक, जितने भी अर्ध सरकारी लेवल के जो भी डिपार्टमेंट है, उन सभी को जो है ना लेटर लिख के इसके निर्देश जारी कर दिए हैं। ये केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय जो है ना, ये एक प्रकार का वैधानिक निकाय है। इसका गठन किया गया था 1970 एक्ट, 1978 के एक्ट के तहत इसकी इसका गठन हुआ था। स्वतंत्रता, प्रेस की स्वतंत्रता, समाचार पत्र, भारत में समाचार पत्र की एजेंसी, इन सभी के सुधार से के उद्देश्य से जो है ना ये बनाया गया था। इस परिषद का सचिवालय भारत सूचना भवन सीजीओ कॉम्प्लेक्स जो न्यू दिल्ली है ना वहाँ पे है। ना तो इसकी किसी राज्य में कोई ब्रांच है, ना ही इसके नाम से कोई और कोई काम कर सकता है। ये भारत में केवल एक ही है।
बंद क्यों किया है सर ये? क्योंकि इसका अवैध तरीके से यूज़ किया जा रहा है। बहुत सारे ऐसे मामले आए हैं जिसमें प्रेस संगठन या प्रेस काउंसिल शब्द का जो ना यूज़ होता है और जो कि न केवल भारतीय प्रेस परिषद के जगह पे है, बल्कि मतलब प्रेस काउंसिल शब्द का यूज़ डोमेन वगैरह का भी जो ना उल्लंघन करता है ये। तो इस शब्द का यूज़ केंद्र सरकार की अनुमति के बिना किया जा रहा है अब तक। अब जो है ना ये इसको यूज़ नहीं किया जाएगा। ऑफिशियली जो है ना ये उल्लंघन माना जाता है। अधिनियम 1950 की धारा तीन के साथ पढ़ी जाने वाली प्रविष्टि सात के भाग दो का उल्लंघन माना गया है ये। हाल ही में किस जिले में बाबा सरसाई नाथ मेडिकल कॉलेज के निर्माण की मंजूरी मुख्यमंत्री जी ने दी है? तो बाबा सरसाई नाथ मेडिकल कॉलेज के निर्माण की मंजूरी अभी रिसेंटली जो है ना मुख्यमंत्री जी ने दी है। कौन से जिले के अंदर? ये जिला है सिरसा जिला। सिरसा जिले के अंदर मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में अभी recently high power purchase committee की बैठक हुई थी। उस बैठक के अंदर 2000 करोड़ रुपए से ज्यादा के कॉन्ट्रैक्ट और वस्तुओं की खरीद की मंजूरी मिली है। हरियाणा के अंदर जो ना जलापूर्ति और सीवरेज प्रबंधन परियोजनाओं को मंजूरी मिली है। <clears throat> इसके अलावा गुरुग्राम मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी की 11 परियोजना उनको मंजूर किया गया। एक सौ चौहत्तर किलोमीटर की छह बड़ी सड़क परियोजनाओं को स्वीकृति मिली है। इसके अलावा बाबा सरसाई नाथ राजकीय मेडिकल कॉलेज सिरसा के निर्माण हेतु <clears throat> contractor को भी जो है ना मंजूरी दी गई है। हरियाणा सरकार खरीफ फसलों को निरंतर एमएसपी पर खरीद रही है और किसानों को अब तक ना 11,522 करोड़ रुपए का भुगतान किया जा चुका है। अड़तालीस सत्तावन चार सौ पाँच मैट्रिक टन धान की जो है ना वो खरीद हो चुकी है हरियाणा के अंदर। अगर हम लोग सिरसा जिले की बात करते हैं तो ये जिला बेसिकली आपका 1975 में बना था, 1975 के अंदर बना था, ये याद रखना आप लोग। है कहाँ पे? हरियाणा के बिल्कुल पश्चिम में है। मतलब हरियाणा का पश्चिमी गांव भी अगर आप मुझसे पूछो ना, बिल्कुल पश्चिमी गांव, तो चौटाला गांव कहूँगा। हरियाणा में सबसे ज़्यादा बार मुख्यमंत्री देने वाला यही गाँव भी कहलाता है। हरियाणा का वर्तमान में सबसे बड़ा जिला भी सिरसा ही है, एरिया के अकॉर्डिंग बयालीस सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर है और सबसे कम जनसंख्या घनत्व है। केवल इसका जनसंख्या घनत्व है 303 वर्ग किलोमीटर के हिसाब से ही है, सबसे कम है जनसंख्या घनत्व, ये जरूर याद रखना आप लोग। क्या इस जिले में कोई भी रिजर्व सीट आती है? हाँ, इस जिले के अंदर एक रिजर्व सीट आती है जिसका नाम क्या है? कालावाली, ठीक है ना। कालावाली जो है ना वो इस जिले की एक्चुअली रिजर्व सीट की कैटेगरी में आती है। और इसके अलावा जो है ना आप ये याद रखना कि सिरसा को हम पुराने ज़माने में क्या कहते थे, मतलब सिरसा का प्राचीन नाम क्या है? तो सिरसा का प्राचीन नाम है शिरीषका। शिरीषका इस जिले का प्राचीन नाम है। इस जिले के अंदर सिख समुदाय की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। ये क्वेश्चन एचएसएससी ऑलरेडी पूछ चुका है कि हरियाणा के अंदर जो ना सिख समुदाय की जनसंख्या सबसे ज़्यादा किस जिले में है, तो सिरसा जिले में है, ये याद रखना है आपका। और इसके अलावा राजा सारस का किला अगर आपसे पूछ लिया जाए, ठीक है ना, राजा सारस, राजा सारस का किला अगर पूछ लिया जाए तो भी सिरसा जिले के अंदर ही है।
इसके अलावा ये याद रखना, चौधरी देवीलाल जी जो हरियाणा के मुख्यमंत्री तो रहे ही रहे, के अलावा हरियाणा भारत के पूर्व प्रधानमंत्री जी भी आ, के रूप में भी इन्होंने पदभार संभाला था। तो चौधरी देवीलाल जी का गांव जो है ना वो कौन सा था, वो इनका गांव चौटाला गांव ही था, याद रखना आप लोग। और इनका एक नारा था, क्या, लोकराज लोकलाज से चलता है। ये नारा बड़ा प्रसिद्ध है, एचएसएससी के कई पेपरों में आ चुका है। क्या कि लोकराज लोक लोकराज लोकलाज से चलता है, ठीक है ना, लोकलाज से चलता है, ठीक है ना, चलता है। तो ये काफ़ी प्रसिद्ध नारा है, जरूर याद रखना। ये भारत के उप प्रधानमंत्री बने थे, किसानों का ऋण माफ करने का काम भी इन्होंने ही किया था। इन्हीं के नाम पे इसी जिले के अंदर सीडीएलयू यूनिवर्सिटी भी है, चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी है। अजमेर सिंह जो है ना इसके वीसी हैं और 2003 में ये यूनिवर्सिटी बनी थी, अप्रैल 2003 के अंदर ये यूनिवर्सिटी बनी थी। यहाँ पे और भी आपको कुछ याद रखना है, अबूब शहर एक पर्यटन स्थल है, वो किस जिले में है, वो इसी जिले के अंदर ही है। एक यहाँ का ना रानिया जरूर आता है पेपरों में, रानिया, ठीक है ना, रानिया, रानिया का विद्रोह पूछ लिया जाता है पेपरों के अंदर कि रानिया का विद्रोह जो है ना वो हुआ कब था। तो रानिया का विद्रोह हुआ था 1818 में हुआ था, जाबित खां के नेतृत्व में हुआ था, ये भी याद रखना आप लोग, जाबित खां, ये क्वेश्चन पूछ लेते हैं आपका। वैसे अठारह सौ सत्तावन में रानिया से जो क्रांति का नेतृत्व किया था ना वो किसने किया था, तो वो किया था नूर मोहम्मद खान ने किया था, ठीक है ना, नूर मोहम्मद खान ने किया था 1857 में रानिया शहर जो है ना इसकी क्रांति का। अच्छा, ये शहर वैसे बसाया किसने था, तो ये राय वीरू का बसाया हुआ शहर माना जाता है, राय वीरू, ठीक है ना, राय वीरू, राय वीरू का बसाया हुआ शहर है ये माना जाता है ये, ठीक है। इसके अलावा हरियाणा के अंदर चोरमोर गुरुद्वारा अगर पूछ लिया जाए कहाँ पे है, तो चोरमोर गुरुद्वारा जो है ना ये सिरसा जिले के अंदर ही पड़ता है, सिरसा जिले के अंदर ही है चोरमोर गुरुद्वारा। इसके अलावा बाबा भूमन शाह का डेरा जो है ना वो कहाँ पे है, डेरा सच्चा सौदा, डेरा भूमन शाह, ठीक है ना, बाबा भूमन शाह जो है ना इनका डेरा भी अगर आपसे पूछ लिया जाए तो हरियाणा के सिरसा जिले के अंदर ही पड़ता है। हरियाणा का वो जिला आपको बताना है जिसके अंदर सबसे कम बारिश होती है, तो, तो आपको सिरसा ही बताना है। पिछले आ, साल ही जो ना यहाँ पे हरियाणा का तीसरा पुलिस जिला भी तो आया था, डबवाली, डबवाली याद है तो आपको तीन हरियाणा में पुलिस जिले हैं, एक हांसी है, हांसी याद रखना आप लोग, एक कौन सा है, एक है मानेसर है, ठीक है ना, मानेसर है, और एक अब सिरसा का डबवाली। ये जिले नहीं है बल्कि पुलिस जिले हैं, ये याद रखना आप लोग, ठीक है। इसके अलावा आप और क्या चीज़ें याद कर सकते हैं, और ये याद रख सकते हैं कि हरियाणा का सबसे नीचे का स्थल नाथुसरी चोपटा इसी जिले के अंदर है। नाथुसरी, नाथुसरी चोपटा जो ना ये दलदली क्षेत्र भी कहलाता है हरियाणा का, ठीक है, और सबसे नीचे का स्थल भी यही है। यहाँ पे एक तारा बाबा की कुटिया भी याद कर सकते हो आप लोग, ठीक है ना। अच्छा, एक गुरुद्वारा मुझे और याद आ रहा है, गुरुद्वारा चिल्ला साहिब, ये भी पूछ सकते हैं आपसे, गुरुद्वारा चिल्ला साहिब ये भी सिरसा, सिरसा जिले के अंदर ही पड़ता है।
चिल्ला साहिब और चोरमोर गुरुद्वारा दोनों ही पेपर पर्सपेक्टिव इंपॉर्टेंट है, जरूर याद कर सकते हो आप लोग। अच्छा, सिरसा के एक पर्सन है जो उड़ीसा में राज्यपाल रहे, जिनका नाम आपको याद है, जिनका नाम है प्रोफेसर गणेशी लाल। अब तो नहीं है, रिटायर हो गए, लेकिन प्रोफेसर गणेशी लाल ये उड़ीसा के राज्यपाल रह चुके हैं, तो ये भी जरूर याद रखना। एक ना सिरसा से जादूगर का नाम भी कई बार आ जाता है। सिरसा में एक ना एलनाबाद है, एलनाबाद, इस एलनाबाद से जो है ना वो जादूगर शंकर सम्राट है, आ, ये पर, काफ़ी प्रसिद्ध है। और एलनाबाद को पहले ना खड़ियल कहा करते थे पुराने ज़माने में, अभी तो एलनाबाद कहते हैं, पहले इसको खड़ियल कहते थे। तो ये चीज़ें आपको याद रहनी चाहिए। खैर थोड़ा और आगे जाते हैं। अगला सवाल हमारे पास में क्या है? अगला सवाल है कि हरियाणा सरकार के द्वारा आ, किस में पेंशन के लिए लाभ देने की घोषणा की है, किसको इनमें से पेंशन देने का लाभ की घोषणा की गई है? तो देखो, बेरोजगार विधवा और तलाकशुदा बेटी और दिव्यांग और अविवाहित बेरोजगार पुत्र, इन दोनों को ही, ऑप्शन सी इसका ठीक है। देखो एक्चुअली क्या है कि हरियाणा सरकार ने स्वतंत्रता सेनानी या उनकी धर्मपत्नी की मृत्यु के बाद में उनके बेरोजगार विधवा है या तलाकशुदा बेटी है ना, उनको भी राज्य समान पेंशन का लाभ दिया जाएगा, अब घोषणा कर दी गई है ये। के साथ साथ अगर उनका बेटा अविवाहित है, शादी नहीं हुई है, या वो दिव, मतलब दिव्यांग अविवाहित बेरोजगार पुत्र है ना, तो ही उसकी दिव्यांगता 75% होनी चाहिए डिसेबिलिटी, तो उनको भी पेंशन का लाभ मिलेगा। और ऐसे केस में अगर बच्चे पेंशन के पात्रता एक से ज़्यादा हो जाए तो उनको पेंशन जो है ना बराबर बराबर, मान लेते दो हो गए ऐसे में, तो मान लेते पेंशन उनको मिलनी है बीस हज़ार रुपये पेंशन मिलनी है, तो दस दस हज़ार रुपये जो है ना वो दोनों को मिलेगी, बराबर बराबर मिलेगी, समानुपात में मिलेगी, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जजमेंट है हरियाणा गवर्नमेंट का, याद कर सकते हैं आप लोग इसे और रख भी सकते हैं याद, इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए। केंद्र सरकार ने हरियाणा के ग्रामीण स्थानीय निकाय, जिनको आप लोग कहा करते हो क्या, एक रूरल लोकल बॉडीज के नाम से जानते हैं इनको, साल 2024-25 के दौरान 15वें वित्त आयोग का कितना अनुदान जारी किया है? तो इनके लिए एक सौ चौरानवे पॉइंट आठ सौ सतासठ करोड़ जो है ना ये जारी किए हैं, मतलब 867 करोड़ जारी किए गए हैं। हरियाणा पंचायती राज संस्थानों के लिए पहली किस्त के रूप में एक सौ चौरानवे पॉइंट आठ छः सात करोड़ रुपए का अनुदान मिला है। इसका वितरण हरियाणा के 18 पात्र जिला पंचायत, एक सौ उनतालीस पात्र ब्लॉक पंचायत और 5911 पात्र ग्राम पंचायतों को लाभ मिलेगा इससे। सोलहवां वित्त आयोग वैसे गठित हो चुका है और अरविंद पनगड़िया उसके जो है ना अध्यक्ष होंगे, याद रखना आप लोग। अच्छा, हमारा जो पंचायती राज सिस्टम है वो कब आया था? हरियाणा का पंचायती राज सिस्टम कब आया था? तो हरियाणा में पंचायती राज सिस्टम आया था 22 अप्रैल के दिन आया था। 22 अप्रैल 1994 को पंचायती राज सिस्टम आया था हरियाणा के अंदर, याद रखना। वैसे भारत में कब आया था? तो भारत में तो आया था 24 अप्रैल के दिन, 24 अप्रैल 1994 को पूरे भारत में पंचायती राज सिस्टम आया था।
पंचायती राज व्यवस्था, पंचायती राज डे भी हम 24 अप्रैल को ही मनाते हैं। पंचायती राज के फादर किसे कहते हैं? तो पंचायती राज के फादर बलवंत बलवंत राय, ठीक है ना, बलवंत राय मेहता है, इसको जरूर याद रखना है आपको। इसके अलावा एक याद रखना है आप लोगों को कि पढ़ी लिखी पंचायतों का अधिनियम भारत का दूसरा राज्य बन गया है हरियाणा। पढ़ी लिखी पंचायतें एक तो कहाँ पे है, एक तो है राजस्थान के अंदर है पहले नंबर, दूसरा राज्य है हरियाणा है। दो ही राज्य ऐसे हैं जो पढ़ी लिखी पंचायतें हैं। हरियाणा में ये पढ़ी लिखी या शैक्षणिक योग्यता कब लागू हुई थी? तो सात सितंबर सात सितंबर 2015 को जो है ना ये राज्य हरियाणा राज्य चुनाव में शैक्षणिक योग्यता लागू करने वाला भारत का दूसरा राज्य बन गया है। योग्यता है कितनी है? जनरल कैंडिडेट के लिए कितनी है? जनरल कैंडिडेट के लिए आ, मेल के लिए जो है ना जनरल कैंडिडेट है और वो मेल है तो उनके लिए टेंथ पास होना ज़रूरी है। और इसके अलावा ज, मेल ही है लेकिन वो रिजर्व कैटेगरी में है तो एट्थ पास होना चाहिए। फीमेल के लिए क्या है? फीमेल के लिए जो जनरल कैटेगरी की अगर फीमेल है तो उनके लिए आठवीं पास होना ज़रूरी है, ठीक है ना। और रिजर्व कैटेगरी की अगर कोई फीमेल है तो उनके लिए पाँचवीं पास होना ज़रूरी है, ठीक है ना। तो आठवीं और पाँचवीं है महिलाओं के लिए, इनके लिए दसवीं और आठवीं है पुरुषों के लिए, ठीक है। और 50 परसेंट आरक्षण पंचायतों में महिलाओं को देने वाला भारत का पहला राज्य हरियाणा बन गया। पिछली बार htet के पेपर में ये वाला क्वेश्चन आया भी था। पंचायतों का कार्यकाल पाँच साल का होता है, याद रखना, और अगर बीच में भंग हो जाए तो छः महीने के अंदर अंदर का चुनाव जो है ना वो करवाना अनिवार्य होता है। ये पॉइंट भी आप लोगों को जरूर याद रखना है। थ्री लेवल की पंचायत व्यवस्था लागू है, आपको पता होगा। एक लेवल है गांव का लेवल है जिसमें सरपंच बनते हैं, दूसरा ब्लॉक है जिसमें पंचायत समितियां बनती है, एक जिला है जिसके अंदर जिला परिषद बनते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप लोगों के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्या पंचायती चुनाव के अंदर बेसिकली ईवीएम यूज होती है? तो हरियाणा भारत का पहला राज्य था जो पंचायती राज्य पंचायती चुनाव में ईवीएम का प्रयोग किया गया। वैसे भारत में सबसे पहली बार ईवीएम यूज कब हुई थी? 1982 से यूज हो रही है। केरल के विधानसभा चुनाव के अंदर हुई थी। एक पारूर केरल की विधानसभा थी, वहां पे सबसे पहले इसका इस्तेमाल किया गया था। पंचायती राज में टोटल विषय कितने हैं वैसे? 29 है। अनुसूची कौन सी है इसकी? अनुसूची ग्यारहवीं अनुसूची है, याद रखना। अधिनियम कौन सा था ये? ये था तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ बानवे के आ, में जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन था ना, उसके तहत इसको लागू किया गया। ये राज्य नीति निर्देशक तत्वों में आर्टिकल 40 है और वैसे इसके लिए आर्टिकल जोड़ा गया दो ए से ओ तक आता है, ये हमारे संविधान के अंदर मेंशन है, ठीक है। और इसके अलावा जो है ना ये याद रखना, पंचायती राज ग्यारहवीं अनुसूची का तो ठीक है, चलो आपको याद रखना है, लेकिन पंचायती राज में ना एस सी एस टी को आरक्षण दिया गया था, लेकिन तिरासीवां संविधान संशोधन के तहत अरुणाचल प्रदेश में एस टी को पंचायती राज आरक्षण जो है ना वो नहीं भी दिया गया। या कुछ मतलब इसके रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस वगैरह हैं, ये तो कई सारी चीज़ें हैं आपको जो याद हो सकती है। वैसे पंचायती राज व्यवस्था भारत में सबसे पहले 2 अक्टूबर को लागू हुई थी 1959 को, राजस्थान के नागौर के बगदरी कासनी में। फिर उसके बाद में 11 अक्टूबर 1959 को ये आंध्र प्रदेश के अंदर लागू हो गई थी, है ना। और उस टाइम पे भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? जवाहरलाल नेहरू जी भारत के प्रधानमंत्री थे, ये भी आप याद कर सकते हो।
चलिए सर, ये सब पॉइंट आपको याद रहने चाहिए। आपके लिए क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ कि हाल ही में मुख्यमंत्री ने किस जिले में तीसरे पुस्तक मेले का उद्घाटन किया, बताना इसके बारे में डिटेल से। कल फिर हाजिर होता हूँ लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक आप सभी को Radhe Radhe. Star IQ application download करके आप प्रतिज्ञा बैच है उसको एंजॉय कर सकते हो। Thank you.